नमस्कार प्रिय मित्रों, मैं हूं आपका साथी Omsingh Chaudhary और आप देख रहे हैं anmol teacher। RAJASTHAN सरकार में 2004 के बाद वाले कार्मिकों की पहले एनपीएस की कटौती होती थी क्योंकि उन्हें न्यू पेंशन स्कीम मिलती थी। अब RAJASTHAN सरकार ने उन्हें ओल्ड पेंशन स्कीम लागू कर दी है और उनकी एक नई कटौती लागू कर दी है gpf 2004 के नाम से। तो आइए आज हम जानते हैं कि 2004 के बाद वाले ये कार्मिक अपनी gpf 2004 की passbook को किस प्रकार से तैयार करें। आइए शुरू करते हैं। gpf 2004 की इस प्रकार की passbook मार्केट में आपको आसानी से उपलब्ध हो जाती है। हमने देखिए इसको अंदर से ओपन कर लिया है। अब सबसे पहले हमको हमारी SSO ID में जो एफ एम एस जीरो थ्री है वहाँ से हमारा संबंधित वित्त वर्ष का जी ए पचपन डाउनलोड कर लेना है और उस वित्त वर्ष को यहाँ पर फिल कर देना है। जैसे मान लीजिए अभी जो वित्त वर्ष है वो 2024-25 चल रहा है और यहाँ आपका जो 2004 का खाता संख्या है वो यहाँ आपको एंटर करना है। उसके बाद में यहाँ पहला जो कॉलम है वो है इसमें कार्यालय का पूरा पता और उस कार्यालय का नाम। तो यहाँ पर जहाँ से आपकी सैलरी बनती है उस कार्यालय का नाम आपको एंटर करना होगा। और उसके बाद में देखिए यहाँ जो ये मार्च, अप्रैल, मई, जून दिया गया है, तो यहाँ पर आपको जैसे यहाँ मैंने वित्त वर्ष आपको बताया था 2024-25, तो यहाँ मार्च 2024 से आपकी कटौती एंटर होंगी। तो यहाँ पर आपको 24-24 एंटर कर लेना है। उसके बाद में देखिए यहाँ जनवरी में आपका ईयर चेंज हो जाएगा, यानी कि यहाँ 2025 आपको एंटर करना है। उसके बाद में यहाँ पर आपको अपने जी ए पचपन से टीवी नंबर और भुगतान की तिथि एंटर कर देनी है। जी ए पचपन में आपको ये आसानी से उपलब्ध हो जाएगा। अब अगला कॉलम आपका होगा अंशदान का, यानी कि आपकी कितनी कटौती gpf में हो रही है वो gpf की कटौती आपको हर माह की यहाँ पर एंटर कर देनी है। जैसे मान लीजिए मेरी कटौती 2850 है तो मैं यहाँ 2850 एंटर करूँगा और उसके बाद में यहाँ पर योग में भी वही 2850 हमको एंटर कर देनी है। अगर कोई अन्य कटौती है, जैसे मान लीजिए किसी ने लोन वगैरह ले रखा है तो वो कटौतियाँ आपको यहाँ पर दर्ज करनी होंगी। और उसके बाद में आप यहाँ पर अपना जो अधिकारी है, आहरण वितरण अधिकारी जो आपकी पेमेंट बनाता है, उनके लघु हस्ताक्षर आपको इस कॉलम में करवाने हैं और अंत में आपको यहाँ पर उनकी मोहर लगवानी है। अब बात करते हैं हम एरियर की। देखिए जो भी आपका एरियर है वहाँ वो यहाँ पर आपको एंटर कर देना है। जैसे मान लीजिए एक बार आया तो यहाँ, अगर दो बार आया तो यहाँ, और दीपावली का जो हमारा बोनस है वो भी हमको यहाँ पर ही एंटर करना है क्योंकि उसमें भी जो है GPF 2004 की कटौती होती है, क्योंकि हमें 75% ही मिलता है और 25% हमारी उसमें कटौती हो जाती है। अगर आपका कार्यालय चेंज हो गया है तो उसी संबंधित माह के आगे आपको वो कार्यालय का नाम एंटर कर देना है, यानी कि बदले हुए कार्यालय का नाम एंटर कर देना है। और वहीं उसके सामने जो संबंधित कॉलम आपका हस्ताक्षर का है तो आपका जो अधिकारी है वो भी चेंज हो जाएगा, तो आपको यहाँ पर वही हस्ताक्षर करवा लेने हैं। GPF अकाउंट नंबर के नीचे जो ये कॉलम दिए गए हैं ये हमारे एसआईपीएफ विभाग से संबंधित हैं, तो ये हमें खाली छोड़ देने हैं। मित्रों, आज के वीडियो में इतना ही। मिलते हैं अगली वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।